लेटेस्ट यानी कि रिसेंट जो वीडियो अपलोड किया गया है वन वीक के अंदर आपको चेक करना है। वन वीक के अंदर जितना वीडियो है सारी वीडियो की सबसे टॉप जिस वीडियो पर व्यूज़ आ रहा है वही वीडियो आपको चूज़ करना है। सेम वीडियो कॉपी करना है, सेम वीडियो आपको बनाना है। कॉपी करने के मतलब यह नहीं कि वीडियो डाउनलोड करना है और अपलोड कर देना, ऐसा नहीं। सेम वीडियो देखकर आप अपने हिसाब से एक वीडियो अपलोड करना है, क्योंकि उस वीडियो पर व्यूज़ ज़्यादा आ रहा है। जब आप वीडियो अपलोड करोगे तो डेफिनेटली आपके वीडियो पर व्यूज़ आएंगे। यस, बहुत बड़ी मतलब एक आ, प्रॉब्लम की सॉल्यूशन। दोस्तों अभी के टाइम में वाई टी स्टूडियो ऐप आपको बता देंगे कि आपके चैनल पर व्यूज़ कैसे बढ़ाना है। वाई टी स्टूडियो YouTube ने इसलिए लॉन्च किया है कि सिर्फ आप क्या व्यूज़ देखना है और सब्सक्राइबर्स देखना है, बिल्कुल नहीं। वाई टी स्टूडियो आपके चैनल मेंटेन करने के लिए YouTube ने लॉन्च किया है। इस पर आपको सब कुछ पता चलेगा कि आप किस तरह वीडियो अपलोड करना है, कैसे व्यूज़ बढ़ाना है, कैसे सब्सक्राइबर्स इंक्रीज करना है, किस टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड करना है, सब कुछ आप पता लगा सकते हो। एक न्यू क्रिएटर्स YouTube पर चैनल ओपन करने के बाद सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि वाई टी स्टूडियो ऐप्स जो है कैसे यूज़ करना है। हर एक चीज़ों के ऊपर नॉलेज होना चाहिए, तो भी जाके आपके चैनल पर जब वीडियो अपलोड करेंगे तुरंत आपके वीडियो पर आप व्यूज़ इंक्रीज़ कर सकते हो, यानी कि व्यूज़ बढ़ा सकते हो। सो दोस्तों आज आप लोगों को मैं लाइव दिखाने वाला हूं। जैसे कि सबसे पहले मैं स्क्रीन रिकॉर्ड जो है मैंने ऑन किया है और आप लोग देख लीजिए कि आखिर व्यूज़ कैसे बढ़ाना है। सो यहाँ देखिए मैंने YouTube ओपन किया है। YouTube जब मैंने ओपन किया है उसके बाद सारी चीज़ मैं लाइव दिखाने वाला हूँ। सो मैंने YouTube ओपन किया है, मैं लोगो पर क्लिक किया है। वाई टी स्टूडियो देखिए, YouTube स्टूडियो इस ऑप्शंस मैंने सिलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो जैसे कि वाई टी स्टूडियो ओपन हो चुका है। ये मेरा फर्स्ट चैनल है, इस पर आप पता लगा सकते हो। जैसे कि यहाँ सब्सक्राइबर्स देख सकते हो, व्यूज़ देख सकते हो और वॉच टाइम भी आप देख सकते हो, रेवेन्यू कितना है आप देख सकते हो, सब कुछ आप देख सकते हो। लेकिन व्यूज़ बढ़ाने के लिए वाई टी स्टूडियो ने आपको कहा कि यही से आप व्यूज़ बढ़ा सकते हो। ये चीज़ आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, व्यूज़ पर क्लिक करना है। यहाँ चार ऑप्शन आप देख सकते हो। अगर आपके चैनल अभी तक मोनेटाइजेशन नहीं है तो आपको दो ऑप्शंस देखने को मिलेगा। तो व्यूज़ के ऑप्शन जो है आपके पास होंगे, तो व्यूज़ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर देखिए कुछ ऑप्शंस आ रहा है, ऑडियंस आपको सिलेक्ट करना है, ऑडियंस जो है सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद फर्स्ट आप व्यूज़ देख सकते हो, रिटर्निंग व्यू व्यूअर्स। नीचे देखिए when your viewers are on YouTube, यानी कि आपके चैनल पर किस टाइम ऑडियंस ज़्यादातर वीडियो वॉच करता है, ये आपको पता लगाना है। यहाँ देखिए जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा व्यूज़ आ रहा है 17:59 पीएम, यानी कि छः छः बजे के आसपास। सो दोस्तों, अगर आप सुबह वीडियो अपलोड किया है तो क्या आपके वीडियो पर व्यूज़ आएंगे? YouTube ने डायरेक्ट आपको बता रहा है कि भाई इस टाइम वीडियो अपलोड करना है, उस टाइम आपके चैनल पर ऑडियंस विजिट कर रहा है, आपने सुबह वीडियो अपलोड कर दिया है, गलत गलती तो आपने किया है। इसलिए मैंने पहले बताया है कि वाई टी स्टूडियो ने सब कुछ क्रिएटर्स को बताता है, लेकिन क्रिएटर्स ये समझ नहीं पाता है। ये मेन चीज़ नहीं है, मेन चीज़ अभी भी बाकी है। डायरेक्टली नीचे आना है, स्क्रॉल करते हुए पूरा नीचे आना है। सबसे नीचे देखिए channel that your audience watches, नीचे देखिए कुछ चैनल की लिस्ट शो हो रहा है। तो आपको देखिए नीचे देखिए टेन प्लस मोर, इस पर मैं क्लिक करता हूं तो और चैनल यहाँ शो करेंगे। देखिए कितना सारे चैनल यहाँ आ रहा है। इसका मतलब यह है कि यहाँ जितना चैनल शो हो रहा है सारे चैनल मेरे रिलेटेड है, यानी कि मैंने जो चैनल ओपन किया है मेरा, इस चैनल की रिलेटेड है। मैं चेक कर सकता हूं कि इस चैनल पर मतलब कौन सा वीडियो अपलोड किया जा रहा है, किस वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ आ रहा है। फॉर एग्जांपल मैंने एक चैनल ओपन करता हूं, जैसे कि दोस्तों यहाँ आप देख लीजिए काफ़ी बड़े बड़े चैनल यहाँ शो हो रहा है। इनमें से चलिए मैं एक चैनल ओपन कर लेता हूँ। ये चैनल मैंने ओपन किया है। ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए ये चैनल पर डायरेक्ट विजिट किया हूँ मैं। वीडियो पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ देखिए वीडियो की लिस्ट आ चुका है। लेटेस्ट यानी कि रिसेंट जो वीडियो अपलोड किया गया है वन वीक के अंदर, आपको चेक करना है वन वीक के अंदर जितना वीडियो है सारी वीडियो की सबसे टॉप जिस वीडियो पर व्यूज़ आ रहा है वही वीडियो आपको चूज़ करना है। सेम वीडियो कॉपी करना है, सेम वीडियो आपको बनाना है। कॉपी करने के मतलब यह नहीं कि वीडियो डाउनलोड करना है और अपलोड कर देना, ऐसा नहीं। सेम वीडियो देखकर आप अपने हिसाब से एक वीडियो अपलोड करना है, क्योंकि उस वीडियो पर व्यूज़ ज़्यादा आ रहा है। जब आप वीडियो अपलोड करोगे तो डेफिनेटली आपके वीडियो पर व्यूज़ आएंगे। यस, बहुत बड़ी मतलब एक आ, प्रॉब्लम की सॉल्यूशन है। इसलिए तो YouTube ने ये चैनल जो है यहाँ शेयर किया है कि इसी चैनल आप फॉलो करो, देखो आपके रिलेटेड लोग कैसे वीडियो अपलोड कर रहे हैं, किस टॉपिक के ऊपर लोग वीडियो अपलोड करता है, आप सब कुछ देखो। उसके बाद क्या करना है कि आपको वीडियो अपलोड करना है। यही से आप पता लगा सकते हो कि आपकी जो चैनल है, चैनल पर किस तरह वीडियो अपलोड करने से, किस टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड करने से लोग ज़्यादा पसंद करेंगे, ये आप खुद पता लगा सकते हो। उसके बाद आप वीडियो अपलोड कर सकते हो। एक वीडियो अपलोड करने से पहले आपको ये देखना है। देखिए नेक्स्ट जो ऑप्शन है, देखिए मैं एक बार बैक करता हूँ। बैक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट जो ऑप्शन है आपको कैसे पता लगाना है। यहाँ दोस्तों देखिए एज, एज से क्या मतलब है, किस एज से मेरा वीडियो देखा जा रहा है, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। 18 से 24 साल की लोग ज़्यादा मेरा वीडियो वॉच करते हैं। और कितना है, ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी फोर ईयर्स की लोग ज़्यादा वीडियो मेरा वॉच करते हैं। ये लोग क्या मतलब ढीले वीडियो देखना पसंद करेंगे कभी, क्योंकि ये यंग जनरेशन के अंदर आता है। अगर आपने ये चीज़ पता लगा लिया है ना तो एज की, तो आपको अगर आपने ढीले वीडियो अपलोड करते हो तो आपके वीडियो लोग नहीं पसंद करेंगे, क्योंकि जो है ये देखिए यंग जनरेशन लोग आपके वीडियो पसंद करते हैं, तो यंग जनरेशन के साथ साथ आपको चलना पड़ेगा। अगर बूढ़े लोग देखते हैं ना, यहाँ एज बताता है कि किस एज के लोग आपके वीडियो देखते हैं। अगर बूढ़े लोग देखते हैं तो अगर आप बातों पर या वीडियो पर स्पीड करते हो ना तो लोग आपके वीडियो पसंद नहीं करेगा। ये चीज़ याद रखना है। उसके बाद देखिए यहाँ देखिए मेरा वो चैनल मैं लॉगिन करके दिखाता हूँ कि सच में वो चैनल पर इस तरह चैनल जो है मतलब सजेस्ट कर रहा है या नहीं। चलिए मैं लोगो पर क्लिक किया है, चैनल जो है मैं लॉगिन कर लेता हूँ। मैंने लॉगिन किया है। लॉगिन करने के बाद सिंपल सा मैं Views पर क्लिक करता हूँ। जो चैनल पर आप वीडियो देख रहे हो वही चैनल मैंने लॉगिन किया है। डायरेक्ट मैं ऑडियंस पर क्लिक करता हूँ, नीचे चली जाता हूँ। नीचे देखिए एक चैनल शो हो रहा है क्योंकि ये नया चैनल है। एक चैनल शो हो रहा है क्योंकि इसके रिलेटेड और मेरी जो चैनल है सेम वीडियो अपलोड किया जा रहा है, इसलिए चैनल यहाँ YouTube ने सजेस्ट किया है। उस चैनल जाके विजिट करो, वो लास्ट वन वीक के अंदर कितना वीडियो अपलोड किया गया है और उस वीडियो की जो सबसे टॉप Views आ रहा है, ये आपको टॉपिक सिलेक्शन करना है, उस टॉपिक के ऊपर अपने हिसाब से वीडियो बनाना है, अपलोड करना है। डेफिनेटली आपके वीडियो पर Views आएंगे। लेकिन हम लोग सोचते हैं कि आज किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना चाहिए, किस टॉपिक के ऊपर Views ज़्यादा आएंगे। भाई यह सोचने की क्या ज़रूरत है, YouTube ने डायरेक्ट आपको ये दे रहा है, फ्री में दे रहा है। आप लोग जाके चेक करो, वीडियो अपलोड करो, क्या है, Views तो ज़रूर आएंगे। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट किसी एक अनदर टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।